Dhoni के पूर्व चेन्नई सुपर किंग्स टीम के साथी Subramanian Badrinath ने Dhoni के गुस्से की एक अनसुनी कहानी का खुलासा किया है। Badrinath कहा, वह भी इंसान है, उन्हें भी गुस्सा आता है, लेकिन मैदान पर ऐसा कभी नहीं हुआ। वो कभी भी विपक्षी टीम को एहसास नहीं होने देते कि वो गुस्सा है। Badrinath ने कहा कि चेन्नई में आरसीबी के खिलाफ हम 110 रन के लक्ष्य का पीछा कर रहे थे। हमने लगातार विकेट गंवाए और हम मैच हार गए। अनिल कुंबले के खिलाफ मैं लेफ्ट शॉट खेलने के चक्कर में आउट हो गया। मैं एलबीडब्ल्यू आउट हो गया, इसलिए ड्रेसिंग रूम में खड़ा था और Dhoni अंदर आ रहे थे, जहां एक छोटी पानी की बोतल रखी थी। इसे देखकर Dhoni ने उसे लात मार के निकाल दिया। हम सभी उनसे आंखें नहीं मिला पा रहे थे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कृपया लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें।